विटरूट का हलवा विटरूट का हलवा बनाने के लिए विटरूट को हम छील कर साथ करके लेंगे फिर इस तरह से छोटे-छोटे पीस में काट लेंगे काट कर इसको मिक्सर में पीसेंगे पीस कर छान लेंगे ca क bisschen कर दो कर दो इतना जान कर इतना रस निकला है अब इसके अंदर है हम कॉन फ्लावर डालेंगे इसको इसमें मिक्स करेंगे इसना मिक्स करेंगे कि इसमें कोई लम्स ना रहे हैं के थंडे थंडे ही रखने आमने कॉन फ्लोर मिलाएं अब इसको हम इसको हम अच्छी तरह से पकाएंगे विट्रूल बहुत हेल्डी होता है यह बच्चों को बहुत पसंद आती है यह हल्वा आप अब यह पकले लगा है इसमें हम अपने टेश्ट के हिसाब से शक्कर डाली है इतना मीठा आप खाते हैं उसके हिसाब से आप शक्कर डाल दीजिए इसमें दालें यह अब इसको रप्री शॉट करके बताती हैं अब इसको जमनी के लिए जा लेंगे इसके लिए बने एक प्लेट में घी ग्रीज करके अब आप इसके अंदर यह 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 डाली हूं अब इसके अंदर यह सेट करने के लिए डालेंगे अब यह इसके अंदर में डाल दीए फ्लेट में अभी इसको दो घंटे के लिए सेट होने के लिए फ्रीज में रखती हूं इसके बाद आपको निकाल के बताते हूं वीट रूट का हलवा बनकर तयार हो गया है जोयाज किचन को लाइक करो शेयर करो और सब्सक्राइब करो फिर मिलते हैं अगली रेसीपी में तब तक के लिए अल्ला आपिस झाल में तक करूँ अगली राते हैं अगली